हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग EVOLUTION का लेक्चर नंबर टू। लेक्चर नंबर वन हमने एक ओवरव्यू आपके लिए बना लिया था और हमने जहाँ पर छोड़ा था उस पर एक बार फिर से बात करते हैं। तो हमने कहा था कि देखो भाई EVOLUTION एक्चुअल में क्या है, एक हिस्ट्री है किस बात की लेके कि किस तरीके से लाइफ फॉर्म इवॉल्व हुई। तो जब हमने कहा कि हम EVOLUTION को एक हिस्ट्री की फॉर्म में पढ़ते हैं, हम ये पढ़ते हैं कौन कब बना, किस तरीके से बदलाव हुए, चेंजेस हुए, तो क्यों ना उसको एकदम स्टार्टिंग से पढ़ते हैं। तो हमने सबसे पहले आपको लास्ट क्लास में बताया था EVOLUTION ऑफ अर्थ, मतलब बेसिकली यूनिवर्स। सबसे पहले EVOLUTION ऑफ यूनिवर्स में हमने बिग बैंग थ्योरी की बात की थी। बिग बैंग थ्योरी में हमने ये बोला था कि जो गैलेक्सीज हैं वो बनी कैसे, 20 बिलियन ईयर अगो एक एक्सप्लोजन हुआ था जिसकी वजह से चीज़ें अभी भी स्प्रेड कर रही हैं। तो उस टाइम पर हमारे पास क्या बनी, गैलेक्सीज बनी, कुछ गैसेस बनी थी हाइड्रोजन और हीलियम। उसके बाद हमारे पास उनमें कुछ कंडेंस, मतलब उनमें कुछ ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से कुछ हमारे पास उनमें एक्यूमुलेशन हुआ और गैलेक्सीज फॉर्म हुई। उसके बाद हमने ये बोला बेटा आपको कि किस तरीके से अर्थ इवॉल्व हुई। तो अर्थ जब बनी बेटा हमारे पास एक मोल्टन मास की फॉर्म में बना। उस मोल्टन मास में हमारे पास एलिमेंट्स थे, उन एलिमेंट्स ने हमारे पास कुछ गैसेस बनाई और वो गैसेस रिलीज हो गई। उनमें स्टार्टिंग में रिलीज होने वाली गैस जो थी वो अमोनिया थी। ये फैक्चुअल बात है, ये आपने याद करनी है। अमोनिया जब बनी तो और साथ में पानी भी बना और भी गैसेस बनी, सी एच फोर बना, सी ओ टू बना। तो जो हमारे पास पानी था उस पर यूवी लाइट ने काम किया और ऑक्सीजन बनाया। तो बहुत सारे बच्चों को लग रहा है कि यार ऑक्सीजन इवॉल्व तो हो गई थी, इसे हम EVOLUTION ऑफ ऑक्सीजन नहीं बोलेंगे क्योंकि जैसे ही ऑक्सीजन बनी वैसे ही वो कंबाइन कर गई सी एच फोर और अमोनिया के साथ। इसका मतलब बहुत कोई टाइम के लिए, बहुत लंबे समय के लिए ऑक्सीजन रही नहीं, क्योंकि जब हम बात करते हैं ऑक्सीजन EVOLUTION की तो एनवायरनमेंट में 21% जो ऑक्सीजन अभी है वो हमेशा है, ऐसा नहीं है कि वो कम ज़्यादा हो रही है या कभी मतलब अचानक से गायब हो जा रही है। लेकिन जो ऑक्सीजन बनी थी उस समय पानी के टूटने से वो फटाफट से यूज़ हो जा रही थी और उसमें से कुछ ऑक्सीजन पर यूवी लाइट ने काम करके ओजोन भी बनाया और जब टेम्परेचर डिक्रीज हुआ तो वो पानी की फॉर्म में गिरा। तो जितना भी अमोनिया और सी एच फोर था वो सब कंज्यूम हुआ किसकी वजह से, हमारे पास ऑक्सीजन की वजह से। तो अभी मुझे बहुत मीथेन और अमोनिया एटमॉस्फेयर में दिखती नहीं है, तो वो कंज्यूम हो गया, हाइड्रोजन छोड़ के बाहर चली गई। तो जो अर्ली एटमॉस्फेयर की गैसेस थी वो अब बिल्कुल बदल चुकी हैं। अब हमारे पास नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, पर ऑक्सीजन उस समय नहीं आई थी। ठीक है, दूसरी बात हमने कहा कि ठीक है, ये तो बात हो गई अर्थ के एटमॉस्फेयर के EVOLUTION की, क्लियर। जिसे हम ये मानते हैं, जिसे ये मानते हैं कि जब अर्थ का एटमॉस्फेयर बना और रेनफॉल होने की वजह से पानी बना, जिसे हम हाइड्रोस्फीयर कहते हैं। ये स्टोरी आपकी हमने लास्ट जहाँ पे कवर की थी।
उसके बाद हमने कहा था यार लाइफ कैसे इवॉल्व होती है, क्योंकि जब हम EVOLUTION OF LIFE की बात करते हैं तो बिल्कुल हम क्लियर हैं हम किसकी बात कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से फर्स्ट सेल आया। तो फर्स्ट सेल के EVOLUTION को लेकर काफी सारी थ्योरीज हैं और हमने आपको क्लियर बोला था कि बहुत सारी थ्योरीज हैं और उनका सपोर्ट करने के लिए बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं। आइदर दे रिजेक्ट और एक्सेप्ट that theory, ये चीज हमने लास्ट बात की थी। तो हमने इसी थ्योरी में सबसे पहले आपको बताया था भी थ्योरी ऑफ ऐसा हो सकता है कि हमारे पास, अ, स्पेशल क्रिएशन की बात की थी और उससे पहले इटर्निटी की बात की थी कि लाइफ पहले से थी। स्पेशल क्रिएशन की एनसीईआरटी ने कहा है थ्री कैनोटेशन है। कैनोटेशन का मतलब होता है कि तीन मेन पॉइंट्स बताए थे कि डाइवर्स, जो अर्थ पे लाइफ ऐसी की ऐसी बनी, डाइवर्सिटी नहीं बदलती और अर्थ चार हजार साल पुरानी है। ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो थे जो हमारे पास स्पेशल क्रिएशन ने बताया, जिसको सपोर्ट किया किसने, माइथोलॉजिकल टेक्स्ट ने, फादर सुरेश करके हम नाम लिखते हैं, उन्होंने सपोर्ट किया और इस थ्योरी के मेन पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए। दूसरी चीज क्या थी बेटा, दूसरी चीज क्या थी, उसके बाद आई एक theory, theory of spontaneous generation, जिसे हम कहते हैं थ्योरी ऑफ ए बायोजेनेसिस। इस थ्योरी का मेन पॉइंट है कि डेड ऑर्गेनिक चीज से लाइफ अपने आप बनी। इसको रिजेक्ट किया किसने, रेडी के एक्सपेरिमेंट ने, स्पेलेंजनाई के एक्सपेरिमेंट ने और मोर इंपॉर्टेंट पास्चर के एक्सपेरिमेंट ने। पास्चर ने बताया कि ईस्ट का जो सिरप है उसमें अगर मैं ओपन रखूँगा तो ही मेरे पास मैगॉट या लार्वा आते हैं, ना कि मैं उसे अगर एक स्वान नेक बना दूँ जहाँ से एयर फिल्टर होके आएगी तो वहाँ पर कुछ लाइफ बन पाएगी। तो, अ, जो पास्चर का एक्सपेरिमेंट था उसने थ्योरी ऑफ स्पॉन्टेनियस जनरेशन या थ्योरी ऑफ ए बायोजेनेसिस को पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया। अब इसके बाद क्या हुआ बेटा, जब theory of a biogenesis reject हो गई तो हमारे पास एक थ्योरी और थी जिसको ग्रीक थिंकर्स ने सपोर्ट किया था, उसका नाम था थ्योरी ऑफ पैनस्पर्मिया। और वो जो थ्योरी थी बहुत लंबे समय तक जो एस्ट्रोनॉमर्स थे उनकी फेवरेट थ्योरी रही कि भाई यही हुआ होगा। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग लाइफ अर्थ पर बनी नहीं है, हमारे पास स्पोर की फॉर्म में डिफरेंट प्लैनेट्स पे ट्रांसफर हुई तो अर्थ पे भी आ गई। फिर हमने ये देखा यार अर्थ पे लाइफ का आना बहुत मुश्किल काम है, ये इतना इजी नहीं है कि लाइफ अर्थ पे आ जाए। तो अब हम क्या करेंगे बेटा, अब हम क्या करने वाले हैं सुनो ध्यान से। अभी तक हमने कोई ऐसी थ्योरी नहीं पढ़ी जो करेक्ट है या ज्यादा एक्सेप्टेड है। अब हम नेक्स्ट थ्योरी पे बात करने वाले हैं जिसे हम कहेंगे थ्योरी ऑफ केमिकल EVOLUTION। तो हमने जब चैप्टर स्टार्ट किया था तो हमने यही बात की थी, हमने कहा था सबसे पहले हम यूनिवर्स का EVOLUTION पढ़ेंगे, उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, EVOLUTION OF EARTH और उसका एटमॉस्फेयर, इसी के साथ मेरे पास पानी बन गया था जिसे मैंने हाइड्रोस्फीयर कह दिया था। उसके बाद मैंने कहा था origin of life. Life origin होने का मतलब मेरे पास पहला सेल कैसे ओरिजिनेट हुआ। यहाँ पर मेरे पास ज़्यादा एविडेंस नहीं है, सिर्फ थ्योरीज हैं जो इस बात को सपोर्ट कर रही हैं और उन थ्योरीज को सपोर्ट करने के लिए एक्सपेरिमेंट है, तो हमने इसमें बात करनी है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि ऑर्गेनिक EVOLUTION कैसे हुआ, कि कैसे मेरे पास नई स्पीशीज आई, तो ये वहाँ पर इनकी बात करनी है हमें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज के लेक्चर के आगे के टॉपिक, और हम सबसे पहले नेक्स्ट थ्योरी की बात करते हैं जो एक्सेप्टेड भी है और सबसे ज़्यादा वैलिड भी है। तो उस थ्योरी का नाम है बेटा theory of chemical EVOLUTION। Theory of chemical EVOLUTION जो किसके लिए बता रही है, हमारे पास किस तरीके से सेल इवॉल्व हुआ है, इसकी बात कर रही है थ्योरी ऑफ केमिकल EVOLUTION, ठीक है, जिसे हम एक और नाम देते हैं साइंटिस्ट के नाम पे, Oparin Haldane theory, Oparin and Haldane theory, इनके नाम पर हम, अ, इस थ्योरी को बोलते हैं। क्लियर? ओपेरिन और Haldane theory, theory of chemical EVOLUTION, ये है मेन थ्योरी आपकी जो सबसे ज्यादा एक्सेप्टेड है और सबसे ज्यादा वैलिड है, जिसे माना जाता है सबसे ज्यादा वैलिड। अब मेरी बात सुने ध्यान से, थ्योरी ऑफ केमिकल EVOLUTION किसने प्रपोज की है? दो साइंटिस्ट, ठीक है, नाइनटीन ट्वेंटीज, उन्नीस सौ बीस के आसपास इसे प्रपोज किया गया था। और इस थ्योरी में हम याद करेंगे ये वर्ड, हम याद करेंगे इन्होंने प्रपोज की है बेटा, ताकि गड़बड़ ना हो। हमारे पास जो प्रपोज करने वाले साइंटिस्ट हैं उनमें सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, आ, सबसे पहले हम बात करेंगे हेल्डेन की। सबसे पहले हम बात करेंगे बेटा हेल्डेन की। तो हेल्डेन ने इसको प्रपोज किया है, ठीक है, क्लियर। तो हम सबसे पहले बेटा बात कर रहे हैं किसकी, हेल्डेन की, है ना। तो हेल्डेन एक साइंटिस्ट, और वो किस कंट्री से थे ये पूछ सकता है और ये पूछा हुआ है, ठीक है, क्लियर। और ओपेरिन हमारे पास एक साइंटिस्ट और है, और ओपेरिन हमारे पास किस कंट्री के हैं इसलिए हमने इसको ऐसे याद किया है, क्लियर, इस तरीके से याद किया हमने, ठीक है। तो हम ये समझ रहे हैं कि हेल्डन इंग्लैंड के थे और रशिया के ओपेरिन थे, इन्होंने इस थ्योरी को प्रपोज किया नाइनटीन ट्वेंटीज के अराउंड। और इस थ्योरी के मेन पॉइंट ये थे, जो मेन पॉइंट है ध्यान से सुनो, मेन पॉइंट ये थे कि जो लाइफ ओरिजिनेट हुई है, life originated from, from pre existing, pre existing non living organic ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, मतलब ये, ये कह रहा है बेटा कि जो लाइफ ओरिजिनेट हुई है वो किससे हुई है, नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से ओरिजिनेट हुई है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये स्पॉन्टेनियस जनरेशन की तरह नहीं है। यहाँ पर इसने ये बात भी बोली कि ये जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल थे ये केमिकल EVOLUTION के थ्रू बने थे। तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले हम यहाँ पर ये सिंपल बात ये बोलेंगे बेटा कि लाइफ कैसे ओरिजिनेट हुई है नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल के, और वो जो नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल हैं वो भी हमारे पास कैसे ओरिजिनेट हुए, वो भी हमारे पास ओरिजिनेट हुए। ध्यान से सुनना, नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल भी हमारे पास कैसे ओरिजिनेट हुए, वो भी ओरिजिनेट हुए हैं नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, वो भी ओरिजिनेट हुए किस तरीके से, मैं बहुत बता देता हूं आपको, वो भी ओरिजिनेट हुए इनऑर्गेनिक से। तो कहीं ना कहीं चीजें केमिकली इवॉल्व करी हैं पहले। मतलब हम ये कह रहे हैं कि ये जो नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है, नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल जो थे वो ओरिजिनेट हुए इनऑर्गेनिक से, ओरिजिनेटेड फ्रॉम इनऑर्गेनिक। अगर आप स्पॉन्टेनियस जनरेशन की बात करो, वहाँ पर हमने क्लियर बोला था कि भाई हमने डेड मटेरियल के थ्रू बनाया और सपोर्ट करके देखा क्या बना था। तो हम ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं कि ऑर्गेनिक पहले से था, हमारे पास वो ऑर्गेनिक भी केमिकली इवॉल्व हुआ है किससे, इनऑर्गेनिक से। ये अलग बात हुई स्पॉन्टेनियस जनरेशन से। दूसरी बात इन्होंने ये भी बोला कि जो एनवायरनमेंट था पहले, एनवायरनमेंट जो पहले था वो कैसा था, एनवायरनमेंट वॉज हमारे पास रिड्यूसिंग था, ठीक है, टेम्परेचर हाई था, टेम्परेचर हाई था और वोल्केनिक स्टॉर्म थे। तो ये वो कंडीशन थी जब क्या हुआ था, केमिकल EVOLUTION हुआ था। एक्चुअल में इस थ्योरी का मेन पॉइंट ये था कि किस तरीके से वो केमिकल्स इवॉल्व हुए जिसने सेल के EVOLUTION के लिए काम किया। और इनिशियल कंडीशंस ऐसी थी जो हमारे पास रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट, टेम्परेचर और हाई वॉल्केनिक स्टॉर्म था। पहले हम ये कह रहे हैं कि नॉन जो लाइफ है वो हमारे पास नॉन लिविंग ऑर्गेनिक से बनी, और ये ऑर्गेनिक भी किससे आया है, इनऑर्गेनिक से। ये पॉइंट्स थे थ्योरी ऑफ केमिकल EVOLUTION के। और अब हम इसकी डिटेल समझेंगे और ये चीजें कैसे इवॉल्व हुई है इस पे हम बात करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं बेटा एक्सप्लेनेशन इस थ्योरी का, जो सबसे वैलिड थ्योरी है। मतलब अगर आप ध्यान से सोचें सबसे वैलिड थ्योरी जो है वो यही है जो केमिकल EVOLUTION की है। हम एक्सप्लेनेशन की बात कर रहे हैं किसकी, explanation of theory of chemical EVOLUTION, theory of chemical EVOLUTION। कुछ स्टेप वाइज एक्सप्लेनेशन कह रहे हैं, किस तरीके से चीजें इवॉल्व हुई है इस पे बात कर रहे हैं, ठीक है, किस तरीके से चीजें इवॉल्व हुई हैं उस पे हम लोग बात कर रहे हैं। Explanation of theory of chemical EVOLUTION।
है ना, इसकी बात कर रहे हैं। चलो देखते हैं, एकदम जीरो से देखेंगे क्या चीज हुई। इसमें वो वर्ड वो सब इंक्लूड हो जाएगा जो हमने उसको लेकर बात करी थी बेटा, जिसको मतलब हमने कहा था। देखो एक्सप्लेनेशन कैसे हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे वो भी इंक्लूड हो जाएगा जो हमने बात करी थी कैसे एटमॉस्फेयर इवॉल्व हुआ। तो देखो अगर मैं स्टार्टिंग से बिल्कुल बात करूं, ध्यान से सुनना बेटा, बिल्कुल स्टार्टिंग से अगर मैं बात करूं तो कैसे चीजें मूव करी होंगी। एंड मतलब आपने ये समझना है, स्टार्टिंग में ऐसे हुआ कि मेरे पास अर्थ क्या थी, कुछ मोल्टन थी। अर्थ मेरे पास क्या थी, मोल्टन थी। अगर कोई चीज मोल्टन है तो उसमें हैवी चीज अंदर आ जाएगी। तो ऐसा ही कुछ हुआ कि जो एलिमेंट्स बने उसमें से मान लो हैवी, हैवी वाले कौन से होंगे, जैसे मान लो एल्युमिनियम है, वो थोड़ा सा हैवी है, है ना, एल्युमिनियम है, मैग्नीशियम है, थोड़ा अंदर की तरफ चले गए। सरफेस पे मेरे पास ये कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, जो लाइट चीजें थी वो सरफेस पे आ गई। अब ये जो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन है, ये बिल्कुल मैं स्टार्टिंग से बात कर रहा हूं जब अमोनिया रिलीज हुआ तो जो हमने बात करी थी, इन्होंने क्या किया, इन्होंने हाइड्राइड और मतलब देख रहे हो हाइड्राइड और कार्बाइड टाइप की चीज बना दी, है ना, हाइड्राइड, कार्बाइड ऐसा कुछ बना दिया, है ना, इस तरीके की कुछ चीजें बना दी। तो बेसिकली हम ये कह रहे हैं कि इन्होंने कंपाउंड बनाए। तो इन्होंने जो कंपाउंड बनाए, अब मैं, मैं फिर बोल रहा हूं आयरन हो सकता है और डीप में चला गया हो, तो इन्होंने जो कंपाउंड बनाए वो ये गैसेस थी, CO2 बनाई, NH3 बनाई और हमारे पास CH4 बनाई और H2 बना दी, ये चीजें बना दी इन्होंने। तो ये गैसेस वही हैं जो हमने बोला था रिलीज हुई थी मोल्टन अर्थ से। तो हम एकदम स्टार्टिंग से बता रहे हैं, ठीक है आपको। अब क्या हुआ, फिर ये इन्होंने क्या किया बेटा, ये रिलीज हो गया। उसके बाद क्या हुआ मेरे पास, फिर वो पूरा प्रोसेस होता है। तो अर्थ पे मेरे पास सेकंड में लिख सकता हूं ऑन अर्थ मेरे पास एक तो एटमॉस्फेयर बन गया, है ना, एक एटमॉस्फेयर बन गया, मतलब ओजोन बन चुकी थी। उसके साथ मेरे पास हाइड्रोस्फीयर बन गया, हाइड्रोस्फीयर बन गया मतलब मेरे पास ओशियन बन गया। क्या बन गया, ओशियन बन गया, ओशियन बन गया जिसका पानी अभी भी गर्म था। कुछ बच्चे कह रहे हैं यार 800 डिग्री पे पानी, देखो एक चीज है ये भी आप समझो कि हम 100 डिग्री पे सारा का सारा पानी वेपर थोड़ी बनता है, वो तो वेपर और उसमें कन्वर्जन्स होती रहती हैं। ऐसी 800 डिग्री पर हम मानते हैं कि सब कुछ स्टीम होगा, मतलब स्टीम की फॉर्म में होगा, पर कुछ लिक्विड जरूर होगा, मतलब कुछ ना कुछ लिक्विड जरूर था। तो हम यहाँ पर ये कह रहे हैं कि एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर ये हमारे पास बन गए, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर ये चीजें हमारे पास बन गई, और साथ में मेरे पास ये जो अंदर हैवी चीजें थी इन्होंने लिथोस्फीयर बना दिया, लैंड बना दिया, ये चीजें बन गई। अगर आप ध्यान से देखें हमारे पास वो, वो जो हमने एटमॉस्फेयर का EVOLUTION पढ़ा था वो यहां तक था। इसके बाद की कहानी इंपॉर्टेंट है, इसके बाद की कहानी केमिकल EVOLUTION को सपोर्ट कर रही है। तो मेरे पास ऑलरेडी ओशियन प्रेजेंट है बेटा, मेरे पास ये ओशियन है जिसमें पानी है, और इसमें मेरे पास कुछ एलिमेंट्स हैं। तो इन एलिमेंट्स की वजह से मेरे पास सिंपल इनऑर्गेनिक चीजें बनी, सिंपल इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक चीजें इसके अंदर बनी, एंड ऑर्गेनिक ये इस ओशियन के अंदर बनी, मतलब ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक चीजें उस पानी में जो एलिमेंट्स थे उनके रिएक्शन से बनी। तो देखो क्या-क्या बना होगा। हो सकता है इसमें मेरे पास मान लो मीथेन बन गया हो, हो सकता है मेरे पास मीथेन के अलावा मेरे पास अमोनिया बन गया हो, ठीक है, डिसॉल्व फॉर्म में हो कुछ ना कुछ, मीथेन बना हो हमारे पास। तो हम ये कह रहे हैं कि हमारे पास ये जो सारी चीजें हैं ये हो सकता है इसमें कुछ मिक्स हो हमारे पास। तो ये, ये हमारे पास एक ओशियन है जिसका टेम्परेचर ज्यादा है ना, CO2 होगी, ऐसा कुछ हमारे पास होगा, ठीक है। तो इन्हें हम क्या बोल रहे हैं बेटा, इन्हें हम कह रहे हैं इनऑर्गेनिक चीजें। तो आपको ये समझ आना चाहिए कि ओशियन में मेरे पास इनऑर्गेनिक कंपाउंड है। अगला EVOLUTION कैसे मूव करा, ये वो चीजें हैं जब हमने अभी एटमॉस्फेयर पढ़ा तब तक की बात है कि बहुत सारे इनऑर्गेनिक कंपाउंड यहाँ ओशियन में बने हुए थे, ठीक है। पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड मेरे पास मीथेन है। तो अगर आपको क्वेश्चन आता है कि फर्स्ट इनऑर्गेनिक कंपाउंड जो बना क्या है, अमोनिया। फर्स्ट ऑर्गेनिक कंपाउंड जो बना वो मीथेन था। अब देखो जरा, अब हमने क्या किया, ये फिर रिएक्ट किया आपस में, मतलब आप समझो इनमें क्या हुआ, रिएक्शन फिर से हुआ, इनमें रिएक्शंस हुए, है ना, इनमें क्या हुआ, रिएक्शंस हुए। और रिएक्शंस होने के लिए क्या कंडीशन थी, लगभग 800 डिग्री सेल्सियस था, रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट था, क्योंकि ऑक्सीजन थी नहीं, वो यूज हो गई थी सारी। तो इस कंडीशन में ध्यान से सुने बच्चे, इस कंडीशन में मेरे पास ओशियन के अंदर सिंपल ऑर्गेनिक चीज आ गई। अब ये सिंपल ऑर्गेनिक चीज का क्या मतलब हुआ, सिंपल ऑर्गेनिक का मतलब मेरे पास अमीनो एसिड्स बन गए, मेरे पास शुगर्स बन गए, मेरे पास पिगमेंट्स बन गए। तो ये सिंपल ऑर्गेनिक चीज आ गई। तो देख रहे हो ये एक तरीके से केमिकली इवॉल्व हो रहा है। अगर आपको मैं कहूँ what is theory of chemical EVOLUTION, पहले मेरे पास सिंपल इनऑर्गेनिक कंपाउंड बने ना, then मेरे पास सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड बने। Now simple organic compound is like sugar, amino acid, इनकी फॉर्मेशन को मैं सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड कह रहा हूँ, इनकी फॉर्मेशन को मैं सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड का नाम दे रहा हूँ। ध्यान से सुने बेटा, क्लियर, ध्यान से सुने, क्लियर, सही है, क्लियर। तो हम यहाँ पर ये कह रहे हैं, हम यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड है उसको हमने क्या किया, ध्यान सुनेंगे, उसको हमने इनऑर्गेनिक कंपाउंड जो था 800 डिग्री सेल्सियस रिड्यूसिंग रिएक्शंस थे, एनवायरनमेंट था, और amino acid, sugar, pigment simple organic में कन्वर्ट कर दिया हमने। क्लियर हो गई बात? अब जरा नेक्स्ट सुनना ध्यान से बेटा, अब जरा नेक्स्ट सुनना जो मैं बताने वाला हूं आपको, नेक्स्ट सुनना ध्यान से। मैंने यहां पर बता दिया सिंपल ऑर्गेनिक, है ना, हमने यहां पर बना दिया, बता दिया सिंपल ऑर्गेनिक। तो आप देखो स्टेप्स कैसे मूव कर रहे हैं। सिंपल ऑर्गेनिक मेरे पास जो बना, सिंपल ऑर्गेनिक मेरे पास कौन सा बना, मैं आपको फिर बोल रहा हूं, ओशियन के अंदर सिंपल ऑर्गेनिक चीज बन गई। अब ये सिंपल ऑर्गेनिक क्या थी मैंने बता दिया आपको। मेरे पास बने ये सब शुगर बन गए, अमीनो एसिड्स बन गए, न्यूक्लियोटाइड्स भी हो सकता है बन गए हो, पिगमेंट्स बन गए हो, ये सारी चीजें बन गई। अब क्या हुआ, केमिकल EVOLUTION में थोड़ा सा और EVOLUTION हुआ और फिर हमारे पास कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक चीज बन गई। तो अगली चीज क्या बनी है बेटा, अगली चीज क्या बनी है, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक। हम यहां पर लिख रहे हैं कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक, है ना, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल फॉर्म हो गए। क्लियर, सही है। तो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल हमारे पास इसमें बन चुके हैं, मतलब इसमें हमारे पास कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक चीजें हमारे पास क्या हो गई, बन गई। अब ये जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक चीजें बनी ये कौन सी हैं, समझो इस बात को, कौन सी हैं। जैसे शुगर था, शुगर से कुछ पॉलीसेकेराइड बन गया होगा, समझ लो शुगर से कुछ पॉलीसेकेराइड बन गया होगा। फिर मेरे पास हो सकता है कुछ प्रोटीन्स बन गई हो, कुछ मेरे पास क्या बन गया हो, डीएनए बन गया हो। तो इस तरीके से, या सॉरी आरएनए बन गया हो, मैं डीएनए भी लिख दूं आरएनए भी लिख दूं, तो मैं यहां लिख रहा हूं, चलो मान लो मेरे पास लिपिड बन गया, न्यूक्लिक एसिड बन गया, कुछ ऐसी चीजें बन गई, लिपिड बन गया और न्यूक्लिक एसिड बन गया। इसका मतलब ये हुआ, अगर मैं आपसे सिंपल कहूं, मैं इस, आप जरा सोचो इसको मैं कैसे मूव कर रहा हूं बेटा, मैं कैसे मूव कर रहा हूं, मैं इस तरीके से मूव कर रहा हूं कि सबसे पहले हमारे पास क्या बना, एलिमेंट्स बने। एलिमेंट्स ने वेट के हिसाब से खुद को अरेंज किया। फिर जो सरफेस वाले एलिमेंट्स थे वो रिएक्टेड थे, रिएक्टिव मतलब रिएक्टिव थे, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। उन्होंने रिएक्ट करके मतलब कुछ कंपाउंड्स बनाए, ठीक है, उनमें से पूरा वो प्रोसेस हुआ तो हमारे पास ओशियन बन गया। उस ओशियन में जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड थे वो खौलते हुए पानी में, मतलब बॉइलिंग वाटर में थे एक तरीके से, उन्होंने रिएक्ट करके सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड बना दिए। अब ये सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड भी उस खौलते हुए पानी में है, उन्होंने क्या किया, ये कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड बना दिए इसके अंदर। इसका मतलब इसके अंदर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड बना दिए। इसे हम नाम देते हैं, यहीं से क्वेश्चन एक आ जाता है, इसे हम नाम देते हैं हॉट डाइल्यूट सूप बन गया एक तरीके से, हॉट डाइल्यूट सूप बन गया, जिसे हम क्या बोलते हैं, प्रीबायोटिक सूप। प्रीबायोटिक सूप बोलते हैं, जिसको नाम दिया था हेल्डन ने। हेल्डन ने इसको एक नाम दे दिया इस सूप को, प्रीबायोटिक सूप। तो कहीं ना कहीं आपको यह समझ आना चाहिए कि एक ऐसी सिचुएशन आई कि ओशियन के अंदर सिर्फ शुगर, मतलब पॉलीसे, देखो कुछ ये भी होंगे कुछ ये भी होंगे, ये काफी सारे बन गए, पॉलीसेकेराइड प्रोटीन बने हुए फैले हुए पूरे ओशियन में। ऐसी एक सिचुएशन आई तो एक गर्म सूप बना हुआ है जिसे हम क्या नाम देते हैं, प्रीबायोटिक, लाइफ से आने से पहले। तो हमारे पास अगर क्वेश्चन आता है प्रीबायोटिक सूप है क्या, it is complex organic molecule in hot water is known as prebiotic soup. यहां तक समझ में आ रही है? बोलो, यहां तक समझ में आ रही है? तो ये हमारे पास कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बन गए। अब ये रेडी था कि हम यहां से अब लाइफ इवॉल्व कर सकते थे। तो एनसीईआरटी ने जो लाइन लिखी है कि ओपेरिन हेल्डन ने कहा life evolve from pre existing, तो ये रहा वो pre existing living organic, sorry non living organic molecule, ये रहा वो, क्लियर। और वो आया कैसे है, बाय केमिकल EVOLUTION, ऐसे इनऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक। अब देखो जरा आगे की कहानी ये है बेटा, आगे की कहानी ये है कि मेरे पास ये जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक है, ध्यान से देखना बेटा, मान लो ये ओशियन है, इस ओशियन में मेरे पास वो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक है। कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कौन है? कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक में कौन कौन है? प्रोटीन है, लिपिड है, है ना, ये सारी चीजें हैं, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट है कुछ, और मेरे पास न्यूक्लिक एसिड है, और मेरे पास क्या है, न्यूक्लिक एसिड है। अब क्या हुआ, समझना ध्यान से, अब क्या हुआ मैं आपको बताता हूं। अब ये होगा, इस चीज को समझना कि ये मान लो ओशियन है सारा, ये वो मॉलिक्यूल्स हैं ये वाले। अब इन्होंने क्या किया, एग्रीगेशन बनानी स्टार्ट की। Now aggregation क्या होता है, इकट्ठा होना स्टार्ट किया। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने बेटा ये जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं, इन्होंने एग्रीगेशन बनानी स्टार्ट की, मतलब ये डाइल्यूटेड फॉर्म में थे, इन्होंने जहां जहां पॉसिबल हुआ कुछ एग्रीगेशंस बनानी स्टार्ट की। Now what is aggregation? Aggregation का मतलब ध्यान से सुने, एग्रीगेशन का मतलब कुछ इस तरीके की चीज, एग्रीगेशन का मतलब इस तरीके का कुछ बनाना स्टार्ट कर दिया इन्होंने। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं बेटा, what is cell? Cell क्या होता है? सेल is something जो जिसके अंदर कुछ रिएक्शंस चल रहे हों जो बाहर के रिएक्शन से अलग हो। तो मैं ये मान रहा हूं कि उस हॉट जो सूप था मेरे पास, प्रीबायोटिक सूप था, उस प्रीबायोटिक सूप में काफी सारे रिएक्शंस चल रहे थे।
वो जो रिएक्शंस उसके अंदर चल रहे थे, अगर वो रिएक्शन किसी क्लोज चैम्बर में होने लगे और वो चैम्बर बाहर के एनवायरनमेंट से अलग हो जाए थोड़ा बहुत और उसके साथ वो डिवाइड करके और वैसे चैम्बर बना सके, तो हम कहेंगे सेल बन गया। तो अभी क्या हुआ, सिर्फ उस चैम्बर को बनाने के लिए रिएक्शन हुआ। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि कुछ एग्रीगेशंस बनी होंगी, कुछ क्या बनी होंगी, सम एग्रीगेशन बनी होंगी। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज क्या क्लियर बोल रहा हूँ बेटा, कुछ एग्रीगेशंस बनी किनकी, इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स की, है ना। कुछ एग्रीगेशन बनी कहाँ से, सम एग्रीगेशन फॉर्म, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ, देखो हमने अगर हम कहते हैं केमिकल EVOLUTION हुआ, हमने कहा सिंपल इनऑर्गेनिक जो है वो सिंपल ऑर्गेनिक बनाता है। ये वाले स्टेप की बात कर रहा हूँ, मान लो मैं, मैं इस स्टेप की बात कर रहा हूँ, जो ये वाला स्टेप है कि हमारे पास जो सिंपल, अ, इनऑर्गेनिक है वो, अ, ये वाला चीज बनाता है। इसको कौन सपोर्ट करेगा? इसको सपोर्ट किया मिलर एक्सपेरिमेंट ने। इसको सपोर्ट किया किसने? मिलर एक्सपेरिमेंट ने। तो जो मिलर ने एक्सपेरिमेंट किया उसने ये करके दिखाया कि किस तरीके से सिंपल इनऑर्गेनिक मेरे पास ऑर्गेनिक में बनते हैं। मैं आपको एक चीज बताता हूँ, जो चीज मिलियन ऑफ ईयर्स में हुई है, मतलब हम ये कहते हैं कि मिलियंस ऑफ ईयर्स में कोई चीज हुई है, उसको मैं एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू दो दिन में तो नहीं कर सकता, लेकिन अगर मैं वैसी ही कंडीशन बनाऊँ तो उसके किसी एक स्टेप को रेप्लिकेट कर सकता हूँ। मेरी बात सुनना ध्यान से, मैंने क्या बोला? मैंने ये बोला है जो चीज लाखों सालों में हुई है, उस लाखों सालों में होने वाली चीज को आप एक दिन में रेप्लिकेट नहीं कर सकते, दस दिन में, बीस दिन में रेप्लिकेट नहीं कर सकते। अगर आप वैसी ही कंडीशंस बनाएँ, वैसी ही कंडीशंस दें, तो कोई एक स्टेप को आप दिखा सकते हो। तो मिलर एक्सपेरिमेंट ने इस वाले स्टेप को दिखाया, सिंपल इनऑर्गेनिक को कन्वर्ट किया हमने सिंपल ऑर्गेनिक में। ये वाला स्टेप उन्होंने करके दिखाया। किसने करके दिखाया? मिलर ने। ऐसे ही जब मैं यहाँ वाले स्टेप पर आया जहाँ मैं एग्रीगेशन की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर भी क्या किया, ओपेरिन ने कुछ एक्सपेरिमेंट किए। तो ओपेरिन ने क्या किया, ओपेरिन ने लैब में ऐसे ही एग्रीगेट बनाए। तो Oparin develop such aggregates, such aggregates, उन्होंने, अ, कुछ एग्रीगेट्स बनाए, है ना, इन लैब, और उन्होंने उसको नाम दिया कॉसर्वेट। मतलब अगर ये एग्रीगेशन समझ रहे हो, गोल सा जो स्ट्रक्चर है उसको उन्होंने नाम दिया कॉसर्वेट। क्या नाम दिया? कॉसर्वेट नाम दिया। और उन्होंने कॉसर्वेट कैसे बनाया था लैब में, वो कुछ प्रोटीन, कुछ हमारे पास बेसिकली प्रोटीन का और कार्बोहाइड्रेट का बना हुआ था। तो जो कॉसर्वेट था, जो ओपेरिन का कॉसर्वेट था, ओपेरिन ने कॉसरवेट बनाया। What is coacervate? Coacervate का सिंपल मतलब समझो, एक वेसिकल जैसा कुछ बन रहा होगा, प्रॉपर वेसिकल नहीं था वो, वो सिर्फ क्या था, उन्होंने क्या किया, लैब में कुछ केमिकल्स लिए, कौन से वाले लिए होंगे, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक, उनको शेक किया, काफी ज्यादा उनको शेक किया, विगरस मतलब काफी, आ, मतलब डिफिकल्ट कंडीशंस बनाई और उनमें शेक करके देखा कि क्या हम क्या बना पा रहे हैं। तो उन्होंने पाया कि एक मॉलिक्यूल बना, जिस जो गोल सा ऐसा मॉलिक्यूल बना, उसे उन्होंने नाम दे दिया कॉसरवेट। उसकी कुछ प्रॉपर्टी थी, कॉसरवेट की प्रॉपर्टी ये थी कि वो प्रोटीन प्लस कार्बोहाइड्रेट का कुछ बना हुआ था। प्रोटीन प्लस कार्बोहाइड्रेट का हमारे पास क्या है, एग्रीगेट है। एनसीईआरटी ने इस एग्रीगेट को कैप्सूल जैसा नाम दे रखा, लार्ज साइज का एग्रीगेट, ठीक है। और दूसरा क्या था बेटा, दूसरा क्या था, उसमें कुछ मेटाबॉलिज्म हो रहा था। कुछ मेटाबॉलिज्म का मतलब कुछ रिएक्शन चलता था और बाहर से वो चीजें एब्जॉर्ब करके साइज बढ़ता हुआ दिखाता था, ऐसे एब्जॉर्ब करके साइज बढ़ता हुआ दिखाता था। लेकिन उसके साथ प्रॉब्लम ये थी कि उसमें लिपिड नहीं था, लिपिड की कवरिंग एब्सेंट थी। कैसा कोई लिपिड नहीं था, जैसे हम लोग लिपिड बाय लेयर कहते हैं ना, लिपिड की कवरिंग एब्सेंट थी, इसलिए वो क्या शो करता था, नो रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन शो नहीं करता था। मतलब ऐसा कुछ हमने सोचना है। तो हम यहां पर ये सोच रहे हैं कि जो ओशियन बेटा कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक से भरा हुआ है, उसने ये एग्रीगेट बनाना शुरू किया होगा। ये तो हम हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, शुरू किया होगा। इसको सपोर्ट किसने किया, ओपेरिन ने अपनी लैब में ये करके देखा कि यार ये हाँ जरूरी है, ये मेरे पास कि ये इस तरीके का कॉसरवेट बन रहा है। तो उन्होंने प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट वगैरह का एग्रीगेट बनाया, उसमें देखा कि यार ये एग्रीगेट बाहर से केमिकल एब्जॉर्ब कर सकता है पर ये रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा, मतलब ये इससे और नहीं बन रहे हैं, ठीक है, ऐसा कुछ उन्होंने देखा। सिमिलर एक्सपेरिमेंट एक साइंटिस्ट ने किया, उसका नाम सिडनी फॉक्स था, है ना। सिडनी फॉक्स ने, सिडनी फॉक्स ने सिमिलर एक्सपेरिमेंट किया पर उसने वो लिपिड का एग्रीगेट बनाया। सिमिलर एक्सपेरिमेंट किया और उन्होंने उस, उस जो एग्रीगेट बना उसका नाम माइक्रोस्फीयर रखा। क्या रखा, माइक्रोस्फीयर रखा। तो माइक्रोस्फीयर क्या था, वो लिपिड का था, लिपिड एग्रीगेट था। और उसमें क्या होती थी, लिपिड एग्रीगेट था, उसमें क्या होती थी, जैसे मान लो लिपिड है, लिपिड में जैसे बडिंग होके थोड़ा सा निकल जाता ना, लिपिड की मेम्ब्रेन है, एक छोटा सा बड निकल सकता है, तो कहीं ना कहीं रिप्रोडक्शन कर रहा है ना। तो उसमें क्या होता था, उसमें क्या होता था बेटा, बडिंग होती थी, बडिंग टाइप से पॉसिबल थी। बडिंग टाइप का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो ये लिपिड का एग्रीगेट है, ये, ये मान लो लिपिड का एग्रीगेट है, इसे माइक्रोस्फीयर कह रहे हो। इसमें से बडिंग करके निकलने का मतलब ये हुआ, एक छोटा सा पार्ट ऐसे अलग हो जाए इस तरीके से, इस तरीके से एक छोटा सा पार्ट अलग हो जाए, इसे कह रहे हैं बडिंग करके अलग होना। फिर वो भी मेटाबॉलिज्म शो कर रहा था। तो आपको ये समझ आना चाहिए कि हम क्या पढ़ क्या रहे हैं, एग्जैक्टली पढ़ क्या रहे हैं। हम EVOLUTION में ये पढ़ रहे हैं सेल कैसे इवॉल्व हुआ। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं केमिकल EVOLUTION की। तो हाइड्रोस्फीयर तक तो हमने पहले ही पढ़ लिया था। फिर पानी के अंदर इनऑर्गेनिक चीजें थी, वो इनऑर्गेनिक चीजें कन्वर्ट हुई हैं सिंपल ऑर्गेनिक में। Now what is meaning of simple organic? Simple organic का मीनिंग ये है बेटा, ध्यान से सुनना, सिंपल ऑर्गेनिक का मीनिंग ये है कि ऐसा कंपाउंड जैसे कि हमारे पास, अ, अमीनो एसिड आ गया, ये सब आ गया, अमीनो एसिड, शुगर, ये सारी चीजें आ गई, ठीक है। फिर वो, वो भी रिएक्ट किए, बहुत लंबा समय लगा, वो भी रिएक्ट किए, और जब वो रिएक्ट करे हमारे पास तो उन्होंने कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक बना लिया। अब आप एक, एक, एक सिचुएशन अज्यूम करो, एक बहुत बड़ा ओशियन है, मतलब पूरी अर्थ पे जो भी पानी है वो किससे भरा हुआ है, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक से भरा हुआ है। कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक का मतलब उसमें शुगर है, ये भी, और वो डाइल्यूट हॉट सूप है। ऐसा ही डाइल्यूट हॉट सूप किसने बनाया था? हेल्डन ने। किसने बनाया? हेल्डन ने। तो ऐसे ही सूप को मतलब वो लैब में बना के देखा, उसे हम कहते हैं हेल्डन का प्रीबायोटिक सूप। अब आप ये चीज सोचो, इनऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक बनाने वाला पार्ट हम सपोर्ट करते हैं किससे, क्योंकि ये तो एक हम स्टोरी सुना रहे हैं आपको। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, मैं आपको पूरी की पूरी कोई स्टोरी बना के सुना रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं यार कि ये मेरे पास स्टोरी है, एक थ्योरी है, ठीक है। अब इस स्टोरी को सपोर्ट करने के लिए कुछ ना कुछ एविडेंस चाहिए। एविडेंस दो तरीके के होते हैं, या तो आपके पास फॉसिल हो, फॉसिल समझ में आ रहा है, उस समय का कोई प्रूफ हो आपके पास, डायरेक्ट एविडेंस हो गया। नहीं अगर आपके पास फॉसिल है तो आप क्या करो, कुछ और तरीका निकालो, नहीं मिल रहा है। फिर और ऑप्शन में यह है कि आप क्या करो, जो आप बातें बोल रहे हो उस बातों को सपोर्ट करने के लिए कोई एक्सपेरिमेंट करो। वो एक्सपेरिमेंट अगर उन बातों को सपोर्ट कर रहा होगा तो उन्होंने क्या किया, हेल्डन ने क्या बनाया बेटा, हेल्डन ने प्रीबायोटिक सूप बनाकर देखा, तो अभी उन्होंने थ्योरी प्रपोज की होगी। ओपेरिन ने क्या किया, ओपेरिन ने जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक थे उससे माइक्रोस्फीयर बना के देखा। माइक्रोस्फीयर is more, uh, carbohydrate और प्रोटीन मॉलिक्यूल, जो क्या करता था, साइज इंक्रीज करता था, थोड़ा मेटाबॉलिज्म शो करता था। अभी तक सेल बना नहीं है, सेल बनाने के लिए कंडीशन ये होनी चाहिए कि कुछ रिएक्शन होने चाहिए और रेप्लिकेशन के लिए कुछ चाहिए उसमें ना, ऐसा कुछ करना है हमें। तो हेल्डन ने क्या किया, हेल्डन ने क्या किया, प्रीबायोटिक सूप बना के देखा लैब में। उसके बाद क्या हुआ कि हमारे पास जो पानी के अंदर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक चीजें थी वो इकट्ठी होनी स्टार्ट हो गई, ऐसे इकट्ठी होनी स्टार्ट हो गई। उन्होंने क्या बना दिया, उन्होंने कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स बना दिए। उन्होंने क्या बनाया बेटा, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बना दिया, और कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल ने इकट्ठा होकर एक एग्रीगेट बना दिया। ना what is aggregation?
एग्रीगेशन मतलब कुछ चीज इकट्ठी हो जाए, इकट्ठी होके एक स्फीयर जैसा स्ट्रक्चर बना जिसने बाहर के एनवायरनमेंट को अंदर के एनवायरनमेंट से अलग किया। अंदर कुछ केमिकल रिएक्शंस चल रहे होंगे, तो ये जो स्फीयर बना, इस स्फीयर के बनने का प्रूफ क्या है? तो इसको दो साइंटिस्ट ने प्रूफ किया। एक हमारे पास, हमारे पास ओपेरिन है, उसने वो जो स्फीयर जैसा स्ट्रक्चर बनाया उसका नाम कॉसर्वेट रखा। एक साइंटिस्ट है जिनका नाम सिडनी फॉक्स है, उन्होंने भी वो स्फीयर जैसा स्ट्रक्चर बनाया पर उन्होंने उसका नाम माइक्रोस्फीयर रखा। दोनों डिफरेंट थे थोड़े से। फर्क ये था कि जो कॉसर्वेट था उसमें वो बडिंग जैसी रिप्रोडक्शन नहीं होती थी। रीजन ये है कि जो लिपिड मॉलिक्यूल है उसमें हमारे पास बडिंग पॉसिबल है, तो कहीं ना कहीं जो रिप्रोडक्शन को लेकर बात थी वो माइक्रोस्फीयर के थ्रू हम बात कर सकते थे। तो माइक्रोस्फीयर किसने बनाया? सिडनी फॉक्स ने। कॉसर्वेट किसने बनाकर देखा? ओपेरिन ने। ओपेरिन इसको कॉसर्वेट दे रहा था, जो उस समय नाम था वो ओपेरिन ने दिया होगा ना, कॉसर्वेट या माइक्रोस्फीयर जो भी हम बोल सकते हैं। अब क्या था बेटा, यहाँ से, यहाँ से अब, अब हमने एक एग्रीगेट बना लिया। यहाँ से स्टोरी इस तरफ चली है कि हमारे पास यहाँ से एक प्रोटोसेल आया होगा। प्रोटोसेल मतलब प्रॉपर सेल नहीं है, और उसके अंदर मतलब प्रोटोसेल क्या था, एक ऐसा सेल जैसा कुछ आया होगा जो डिवाइड तो करता होगा। जैसे हमने कहा कि यहाँ बडिंग तो आ गई, उसमें डिवीजन तो होती होगी, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं कोई ऐसी मशीनरी चाहिए जो प्रोटीन बनवा सके, क्योंकि मुझे इंफॉर्मेशन के थ्रू प्रोटीन बनानी है। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि मुझे कुछ ना कुछ ऐसा चाहिए कि जैसे पहले तो मान लो इसके अंदर कुछ रिएक्शन फंस गए होंगे इसलिए हो रहे होंगे, पर मुझे कहीं ना कहीं इस मॉलिक्यूल के अंदर रिएक्शंस इवॉल्व करने हैं। ये वो टाइम था जब सेल प्रॉपरली नहीं बना, सेल जैसी कुछ चीज बनी। ध्यान से सुनेंगे। अब इसके बाद अगर मैं आपको एक सीक्वेंस पकड़ के बताऊं यहां पर, तो मेरे पास क्या हुआ, सबसे पहले बेटा, सबसे पहले मेरे पास ध्यान से सुन लो, एलिमेंट्स थे। एलिमेंट्स जो थे मेरे पास उससे कंपाउंड बने, है ना। कंपाउंड में कौन, किसकी बात कर रहा हूं मैं, कंपाउंड में मैं बात कर रहा हूं बेटा आपके लिए, आ, कंपाउंड में किसकी बात कर रहा हूं मैं, सी एच फोर बना होगा, अमोनिया बना होगा, एच टू बना होगा, सी ओ टू, ये सारी चीजें बनी। इससे मेरे पास फिर ये सब बन गया। हाइड्रोस्फीयर याद करो, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, ये सारी चीजें बन चुकी हैं। अब इसके अंदर मेरे पास सिंपल इनऑर्गेनिक पानी में है। सिंपल इनऑर्गेनिक मेरे पास किसमें है बेटा, पानी में है, ठीक है। सिंपल इनऑर्गेनिक पानी में है। सिंपल ऑर्गेनिक पानी में मेरे पास जो है उससे मेरे पास आया सिंपल ऑर्गेनिक, सिंपल ऑर्गेनिक आया। अब जब सिंपल ऑर्गेनिक आ गया, सिंपल ऑर्गेनिक आ गया, तो सिंपल ऑर्गेनिक से हमने क्या बनाया याद करो, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक। ये कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक क्या था, शुगर था, अमीनो एसिड्स थे। इनसे हमने क्या करा, नहीं सिंपल ऑर्गेनिक में शुगर अमीनो एसिड है बेटा, शुगर, अमीनो एसिड, है ना, ये सब। कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक में क्या बना दिया हमने, सोचो जरा, सोचो बेटा, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक में हमने क्या बना दिया, हमने पॉलीपेप्टाइड प्रोटीन बना दी, हमने यहाँ न्यूक्लिक एसिड बना दिया, कार्बोहाइड्रेट बना दिया, ये सारा बना दिया। अब यहाँ से हमने क्या चीज बनाई, एग्रीगेशन बनाई, तो फिर एग्रीगेशन बनी, ठीक है। इसको हमने, ये जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक वाला था, इसको हमने हॉट डाइल्यूट सूप का नाम दिया है, इसी को नाम दिया हमने हॉट डाइल्यूट सूप। यहाँ पर हम आ चुके हैं, मैं फिर रिपीट करूँगा इसको, मैं फिर बता रहा हूँ क्योंकि मुझे एक्चुअल में क्या है, कई बार बताऊँगा आपको याद हो जाएगा। तो हॉट डाइल्यूट सूप आ गया। अब उस हॉट डाइल्यूट सूप से आपने कॉसर्वेट बना लिए, कॉसर्वेट प्लस, प्लस माइक्रोस्फीयर बना लिया। अब ये क्या थे, सिंपल कैप्सूल जैसे थे। अब क्या होगा बेटा, हमारे पास जो चीज आएगी उसको मैं प्रोटोसेल बोलूँगा। प्रोटोसेल का मतलब अभी हमारे पास सेल बना नहीं है, है ना। पर इसमें क्या हुआ, देखो ये डिवाइड करता था क्योंकि बडिंग होती थी। दूसरा इसमें बेटा वो आरएनए वाला वर्ल्ड इवॉल्व किया होगा। आरएनए वर्ल्ड का मतलब याद करो, मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स में हमने बोला था कि आरएनए के पास कैपेबिलिटी है कॉपी बनाने की, साथ के साथ रिएक्शन कैटलाइज करने की। तो कहीं ना कहीं आरएनए वर्ल्ड इवॉल्व हुआ होगा, आरएनए वर्ल्ड इवॉल्व हुआ होगा, ये डिवाइडिंग होगा और कहीं ना कहीं इसको एनर्जी लेने के लिए बाहर के ये मॉलिक्यूल यूज कर रहा था। देखो मैं अगर आपको सिंपल ये कहता हूं कि कोई चीज जैसे इसका साइज बढ़ रहा है, साइज कैसे बढ़ रहा है, बाहर से वो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक को अंदर ले रहा है और उसको एनर्जी के लिए हो सकता है यूज करता हो। तो कहीं ना कहीं ये जो चीजें थी ये हेट्रोट्रॉफ टाइप की थी, पर ये सेल नहीं था, ये प्रॉपर सेल नहीं था। इसके बाद हमारे पास पहला सेल आया होगा। अगर पहला सेल आया, उससे जस्ट पहले जो स्टोरी थी वो इधर मूव करी है। मेरे पास आरएनए टू डीएनए ट्रांसफॉर्मेशन हो गया था। हमने कहा था, याद करो आपको, कि आरएनए कन्वर्ट होता है डीएनए में। कैसे? टू डैश पर एच ले आते हैं, यूरेसिल को मॉडिफाई करते हैं थाइमिन में और डबल स्टैंडर्ड बनाते हैं। तो आरएनए डीएनए हमारे पास कन्वर्जन हो गई थी, तब उसके बाद मेरे पास पहला सेल आया। और जो पहला सेल आया वो क्या था? पहला सेल था जिसमें वो आरएनए डीएनए का सिस्टम इवॉल्व कर गया, ठीक है, एकदम प्रोकैरियोटिक सेल जैसा था। लेकिन वो क्या करता था, बाहर के कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक चीजें यूज करता था। तो जो पहला सेल आया, जो हमारे पास पहला सेल आया, ध्यान से सुने बेटा, जो फर्स्ट सेल आया वो क्या था, बिल्कुल डिवाइडिंग था, क्योंकि उससे पहले ही डिवाइडिंग की प्रॉपर्टी आ गई थी। उसमें जेनेटिक मटेरियल डीएनए था।
जेनेटिक मटेरियल मेरे पास क्या था? डीएनए था, क्योंकि उसमें आरएनए डीएनए सिस्टम आ गया था, ठीक है। और आपको ये समझ आना चाहिए बेटा, आपको ये समझ आना चाहिए, ध्यान से सुनेंगे, ये समझ आना चाहिए कि इसके अंदर और क्या हुआ होगा। पहला सेल, पहला सेल बाहर से केमिकल यूज करता था, तो उसे कहते हैं कीमो और कीमो हेट्रोट्रॉफ था। देखो केमिकल यूज करता था बाहर से, तो कीमो हेट्रोट्रॉफ था, कीमो हेट्रोट्रॉफ था। तो इसका मतलब जो पहला सेल आया वो बाहर से केमिकल ले रहा है, वो जो हॉट डाइल्यूट सूप है उसके केमिकल यूज कर रहा है, केमिकल यूज कर रहा है, तो इसका मतलब ये कीमो हेट्रोट्रॉफ था। और मैं इस वक्त भी श्योर हूं अभी तक ऑक्सीजन बनी नहीं है, और वो कैसा था बेटा? एनएरोबिक था। आप सोचो खुद से। तो जो पहला सेल आया उसमें वो डीएनए आरएनए सिस्टम आ चुका था, ठीक है, आ चुका था। तो हम ये कह रहे हैं बेटा डीएनए आरएनए सिस्टम आ चुका है, और वो सेल जो है वो सेल बेसिकली कैसा है? एनएरोबिक है। एनएरोबिक क्योंकि उस वक्त ऑक्सीजन आई नहीं थी, और वो कीमो केमिकल रिएक्शन यूज कर रहा है बाहर से, मतलब what, what, what is chemo? बाहर के केमिकल रिएक्शन से एनर्जी ले रहा है, उन केमिकल्स को यूज कर रहा है, तो उसे कीमो हेट्रोट्रॉफ कहेंगे। और वो डिवाइडिंग भी था और वो एनएरोबिक था, ठीक है। अब मेरे को एक चीज बताओ, आपके पास एक ओशियन है जहां कीमो हेट्रोट्रॉफ इवॉल्व हो चुके हैं और बाहर से वो हॉट डाइल्यूट सूप का केमिकल यूज भी कर रहे हैं। अब मुझे आप सोच के खुद से बताना, अगर वो बाहर से हॉट डाइल्यूट सूप का केमिकल यूज कर रहे हैं तो इसका मतलब कुछ समय के बाद, कुछ टाइम के बाद वो पूरा केमिकल खत्म हो जाएगा और सेल भी मर जाएगा, और हो सकता है कुछ प्लैनेट्स पे ऐसा हुआ भी हो। तो अर्थ पर इसकी जगह क्या हुआ? जब अर्थ पे ये हुआ, क्योंकि हम कहते हैं कि हम सक्सेस स्टोरी ऑफ EVOLUTION की बात करते हैं, तो अर्थ पर इसकी जगह क्या हुआ? मेरे पास इसके बाद कीमो ऑटोट्रॉफ आ गए। अब ये जो कीमो ऑटोट्रॉफ थे ये भी केमिकल यूज कर रहे हैं बाहर से, पर ये अप, अपना खुद का फूड भी बना पा रहे हैं। तो कीमो ऑटो, तो कीमो हेट्रोट्रॉफ से कीमो ऑटोट्रॉफ आ गए। डिफरेंस सोचो ध्यान से, ये बाहर से केमिकल यूज करके अंदर एनर्जी यूज कर लेते थे बस, लेकिन ये बाहर से केमिकल यूज करके जो एनर्जी आती थी उससे ये खुद का खाना बना सकते थे। इससे फायदा क्या होगा, अगर कुछ टाइम के लिए आसपास वो केमिकल खत्म भी हो जाए तो ये सरवाइव कर सकते हैं, क्योंकि खुद का खाना है थोड़ी देर के लिए। Why we need autotroph? Autotroph का फायदा क्या है? अगर आप ध्यान से देखो, प्लांट दिन भर खाना बनाता है लेकिन रात में फूड नहीं बनाता, तो रात में सरवाइव करने के लिए उसके पास खाना है, तभी तो लाइफ कंटिन्यू रहेगी। तो कहीं ना कहीं मुझे ऑटोट्रॉफ की जरूरत थी। तो पहले जो आए वो कीमो ऑटोट्रॉफ थे, अभी तक ऑक्सीजन नहीं आई, तो ये भी मेरे पास क्या थे? एनएरोबिक थे। ये भी हमारे पास क्या थे? एनएरोबिक थे। तो कीमो ऑटोट्रॉफ हमारे पास पहले वो सेल्स थे जो आ गए। अब आप खुद से सोचो, कीमोहेट्रोट्रॉफ कहीं ना कहीं बेटा अब एक्सटिंक्ट करने के उस पे होंगे, क्योंकि जैसे जैसे केमिकल खत्म हुआ आसपास उनके, वो मरते चले गए, तो ये तो खत्म, ठीक है। अब क्या हुआ, अब हमें ये समझ आया कि यार जो केमिकल है ओशियन का वो खत्म हो रहा है, तो मुझे कहीं ना कहीं कुछ अल्टरनेट सोर्स मुझे करना पड़ेगा। तो फिर पिगमेंट्स इवॉल्व हुए होंगे, तो पिगमेंट्स बने वो फिक्स हो गए, तो कहीं ना कहीं मेरे पास अब टाइम आ गया किसका, फोटो ऑटोट्रॉफ का। और फोटो ऑटोट्रॉफ में भी सबसे पहले वो आए जो एनऑक्सीजेनिक थे, जिन्होंने ऑक्सीजन नहीं बनाई। जैसे हमने याद करो purple sulphur bacteria, green sulphur bacteria, जो पानी यूज नहीं कर रहे थे, क्योंकि पानी अभी उन्होंने यूज किया ही नहीं, ऑक्सीजन बनी ही नहीं। तो आप देखो सबसे पहले कीमोहेट्रोट्रॉफ आए, फिर कीमो ऑटोट्रॉफ आए, फिर फोटो ऑटोट्रॉफ आए। फोटो ऑटोट्रॉफ का मतलब कहीं ना कहीं सन से एनर्जी लेकर पिगमेंट जो है वो सिस्टम हमारे पास इवॉल्व हो गया, वो सिस्टम इवॉल्व हो गया। जब ये इवॉल्व हो गया तो मेरे पास पहला ऑटोट्रॉफ आया जिसे हमने बोला फोटो ऑटोट्रॉफ, अगला फोटो ऑटोट्रॉफ। लेकिन ये वाला फोटो ऑटोट्रॉफ कौन सा था, ऑक्सीजेनिक था। और ये वो बैक्टीरिया थे जो आप समझ रहे हो साइनोबैक्टीरिया। इसका मतलब साइनोबैक्टीरिया अब आ चुके हैं और क्या बनेगी, ऑक्सीजन प्रोड्यूस होगी। अब एनवायरमेंट एरोबिक होगा। तो इससे पहले सारी कंडीशन एनारोबिक थी, तो एनवायरमेंट क्या हो गया हमारे पास, एरोबिक हो गया। तो कहानी यहाँ है बेटा, एनवायरमेंट क्या हो गया हमारे पास, एरोबिक हो गया। अब धीरे धीरे एनवायरमेंट में ऑक्सीजन बढ़ने लगी, पानी टूटने लगा, ऑक्सीजन बढ़ने लगी और धीरे धीरे, तो इसका मतलब वो साइनोबैक्टीरिया हैं जिनका एहसान हमारे ऊपर है कि उसने एरोबिक कंडीशन कर दी। यहाँ से पहले ये सारी एनारोबिक कंडीशन है। अब इसके बाद हमारे पास ये प्रोकैरियोटिक सेल आ गया है, अब इसके बाद डाइवर्सिटी आई होगी और मैं बोलूँगा इसके बाद पहला यूकैरियोटिक सेल आया होगा। और अगर आप यूकैरियोटिक सेल के EVOLUTION की बात करें तो इसमें एक थ्योरी है जिसे हम कहते हैं, मतलब धीरे-धीरे अपने आप आ जाना। दूसरी थ्योरी ये कहती है एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी, मतलब एक बड़े यूकैरियोटिक, सॉरी, एक बड़े प्रोकैरियोटिक सेल में एक छोटा प्रोकैरियोटिक सेल फंस गया होगा और वो दोनों एक दूसरे की हेल्प कर रहे होंगे। जैसे बेस्ट एग्जांपल है माइटोकॉन्ड्रिया और chloroplast, they are like prokaryotic cell, पर उसको क्या कर रहा है उन्होंने आपस में क्या डेवलप कर लिया, एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप डेवलप कर लिया। तो यूकैरियोटिक सेल को लेकर हम बात कर सकते हैं एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी। तो कहीं ना कहीं हम ये कहना चाह रहे हैं कहीं ना कहीं हम ये कहना चाह रहे हैं कि जो लाइफ इवॉल्व हुई, लाइफ इवॉल्व हुई वो किस तरीके से इवॉल्व हुई, फिर बाद में जब सेल बना यूकैरियोटिक कैसे बना होगा कि एक प्रोकैरियोटिक सेल में, बड़े वाले में एक छोटा प्रोकैरियोटिक सेल फंस गया। जब वो सेल उसके अंदर फंस गया, उसके अंदर रह गया, तो वो सेल क्या कर रहा था, समझना ध्यान से बेटा। वो सेल उसके अंदर जब फंस गया, वो सेल उसके अंदर रह गया, तो वो सेल क्या कर रहा था, इसको सोचना ध्यान से। वो उसके साथ हेल्प कर रहा था। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, उसका डीएनए बैक्टीरिया जैसा होता है, सर्कुलर डीएनए होता है, राइबोसोम सेवेंटी एस होते हैं, ठीक है, क्लियर। तो प्रो और प्रोकैरियोटिक जैसा फीचर, उसमें कोई मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर नहीं होती। तो हम ये समझते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया हो सकता है किसी ऐसे प्रोकैरियोटिक सेल से आया हो जो दूसरे प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर रह गया हो। इस तरीके से यूकैरियोटिक सेल इवॉल्व हुआ। और अगर मैं आपसे सिंपल पूछूं, what is difference between prokaryotic cell and eukaryotic cell, अगर आप ध्यान से देखें, eukaryotic cell nothing but are extra chambers, मतलब हर एक रिएक्शन के लिए एक अलग चैम्बर है जिसे आप ऑर्गेनल का नाम देते हो। सोचना कभी मेरी बात को ध्यान से, organelles are nothing but extension of membranes, है ना। तो कहीं ना कहीं यूकैरियोटिक सेल जो था वो प्रोकैरियोटिक सेल से कुछ ऐसे इवॉल्व हुआ और फाइनली मेरे पास सेल का EVOLUTION कंप्लीट हो गया। अब हम क्या करते हैं, एक, एक, अ, टाइमलाइन के थ्रू चीज़ों को बता रहे हैं और वहाँ पर आपको ये बताएँगे कि किसका एक्सपेरिमेंट कैसे इसको सपोर्ट कर रहा है। और ये पूरी स्टोरी है बेटा जो आपके इस दिमाग में आनी चाहिए। ओरिजिन ऑफ सेल की, की जब हम बात करते हैं तो हम किस तरीके से मूव करते हैं, ये जरा एक समरी देखो, आपको समझ आ जाएगी बात। ये समरी देखो, पूरी बात समझ आएगी। Summary EVOLUTION of cell, life लिख रहे हैं, मतलब लाइफ का मतलब हम सेल कह रहे हैं। ध्यान से सुनना बेटा। सबसे पहले हम ऐसे मूव कर रहे हैं, हम कह रहे हैं भाई देखो क्या हुआ, सबसे पहले एलिमेंट्स थे, ये एलिमेंट्स थे, इन एलिमेंट्स से मेरे पास कंपाउंड बने। कौन से कंपाउंड बने? ये जो मोल्टन मास से रिलीज हुए थे। फिर मेरे पास एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर बन गया। फिर मेरे पास क्या बन गया, एटमॉस्फेयर भी बन गया और क्या बन गया, हाइड्रो। बेटा देखना चाहिए आपको ध्यान से इसको, है ना, हाइड्रोस्फीयर बन गया, ठीक है, क्लियर। एटमॉस्फेयर भी बन गया, हाइड्रोस्फीयर भी बन गया। अब जब ये बन गया हमारे पास, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर बन गया हमारे पास, ठीक है, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर बन गया हमारे पास। ध्यान से सुने बच्चे, आ, मैं दो तीन चीजें आपको एकदम क्लियर करता हूँ बेटा। देखो, हम मान सकते हैं कि हम थोड़ा सा सिलेबस में डिले हैं, लेकिन, आ, we are, uh, not delivering any sub standard content. आप सोचो खुद से इस बात को, क्या हम कोई ऐसा कंटेंट डिलीवर कर रहे हैं जो सब स्टैंडर्ड हो? क्या हम जल्दी करा, क्योंकि देखो आप इस चीज़ को आप समझो ध्यान से, हमारे नेक्स्ट बैचेज रेडी हैं, हमें तो ये होना चाहिए था, हमें जल्दी होनी चाहिए थी कराने की, क्योंकि जब हम यहाँ से फ्री होंगे तभी तो नेक्स्ट बैचेस में पढ़ाएँगे। आप सोचो खुद से, हम क्यों आपको मतलब सारा चीज़ प्रॉपर पढ़ाने चाह रहे हैं, क्योंकि आप लोग रिजल्ट हो बेटा, आप नहीं समझ रहे हो इस बात को। हम समझते हैं कि जल्दबाजी से ज़्यादा थोड़ी सी देर हो लेकिन वो हो जाए अच्छे से, क्योंकि अगर ये सब स्टैंडर्ड रह गया तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। बायो हो गया या फिजिक्स हो गया, आपको कॉन्फिडेंस भी तो आना चाहिए टॉपिक पे कि मेरे को हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस आए। तो हम इस चीज़ को बिल्कुल बिलीव करते हैं कि हमारा जो डिलीवरी होनी चाहिए, हमारा जो कंटेंट होना चाहिए, वो एकदम ऐसे लेवल का हो जो आपके लिए अच्छा हो। मतलब ऐसा ना हो कि आप कहो कि यार हमें वहाँ भी नहीं पढ़ाया था, आपने भी नहीं पढ़ाया। हम ऐसा नहीं कर रहे हैं कि आपको कोई बिलो मतलब स्टैंडर्ड या जो आपको नहीं काम का है वैसा कोई कंटेंट डिलीवर करे, वो वो बेटा नहीं करेंगे। क्लियर? आप इस चीज़ को समझो। आप अगर ध्यान से सोचोगे कि वाई मतलब मैक्सिमम कोचिंग में आखिरी में सिलेबस को जल्दी जल्दी से करा देते हैं, रीज़न ये है कि उनके अगले बैचेस रेडी हो रहे होते हैं। अगले बैचेस रेडी होने के लिए टीचर को फ्री होना होता है। तो क्या हमें नहीं पढ़ाने अगले बैचेस? क्या हमें फ्री नहीं होना? या हमें मज़ा ही आ रहा है डेली पाँच बैच पढ़ा के, तीन बैच पढ़ा के या दो बैच पढ़ा के? तो आप खुद से देखो, आप सोचो इन चीज़ों को ध्यान से। हम आपको जो कंटेंट, अब इसी टॉपिक को दोबारा बताने का क्या पर्पस है? आपके अंदर दिमाग में EVOLUTION को लेके बहुत डर रहता है बच्चों का, कि उन्हें कई बार ऐसे रहता है यार ये आएगा नहीं आएगा, क्वेश्चन आएगा तो मैं ए मार्क करूँ बी मार्क करूँ। नहीं करना ना आपको, आपको कॉन्फिडेंस चाहिए इस टॉपिक में और पूरा प्रॉपर समझ आना चाहिए। तो उसके लिए मत परेशान हो, क्योंकि एग्जाम कब होता है ये अभी आपके हाथ में भी नहीं है ना। तो उन चीज़ों को अपने हाथ में रखो, आप प्रॉपर एकदम प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें पढ़ो। घबराने का कोई पर्पस नहीं है यहाँ पे कि ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। आपको बहुत ज़्यादा बेटा तभी तो रिवाइज करोगे बहुत बहुत ज़्यादा, जब आपने पढ़ा ही नहीं हुआ कुछ भी, फिर आप चाहे दस बार रिवाइज करो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप अच्छे से नहीं पढ़ोगे तो दस रिवीजन का भी कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। ठीक है, क्लियर? तो जो मेन कंटेंट जब पढ़ते हो उसको टाइम दे के एनसीईआरटी पढ़ के सारा अच्छे से करना। क्लियर है? ठीक है। अब देखो मैं क्या कह रहा हूँ बेटा, तो carbon hydrogen oxygen nitrogen CO2 NH3 CO2 ये बना। अब ये चीज बन गई ना हमारे पास। अब यहाँ से मेरे पास, ध्यान से सुनो बेटा, यहाँ से मेरे पास अब क्या आएगा, सिंपल ऑर्गेनिक का EVOLUTION हो गया, सिंपल ऑर्गेनिक का EVOLUTION हो गया। अगर मैं आपको बोलूं इससे मेरे पास, यहाँ से देखना जरा, ये जो EVOLUTION हो रहा है इसका, इसमें इसको सपोर्ट किया है किसने, सोचो ध्यान से, सपोर्टेड बाय मिलर एक्सपेरिमेंट। इसका मतलब मिलर एक्सपेरिमेंट जो है वो उस ईयर में दिया गया था, ध्यान से सुनना बेटा, उस ईयर में दिया गया था 1953 में, जिस ईयर में हमारे पास ऑलरेडी ओपेरिन हेल्डेन की थ्योरी आए हुए 20 साल हो गए थे, ज्यादा हो गए थे, तब दिया गया है। पर वो किसको सपोर्ट कर रहा है, वो इनऑर्गेनिक को ऑर्गेनिक में कन्वर्जन में सपोर्ट कर रहा है। तो ये यहाँ मतलब इसका मतलब Miller experiment is supporting this part of EVOLUTION। ठीक है, अब यहाँ से हम आगे गए, सिंपल ऑर्गेनिक से हमने क्या बनाया बेटा, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक बना दिया है, है ना, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक बना दिया। तो सिंपल इनऑर्गेनिक से हमने क्या बना दिया है, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक बना दिया। अब कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक की जब हमने बात करी, हमने, हमने यहाँ पर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक बना दिया। जब हमने कहा कि ठीक है हमारे पास कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक बन चुका है, जो आप देख पा रहे हो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक बन चुका है, है ना, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक बन गया किससे, सिंपल ऑर्गेनिक से। और ये कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक क्या था, यहाँ पर तो ये शुगर था, यहाँ पर अमीनो एसिड्स था। तो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक जो हमारे पास बना वो बेसिकली क्या था बेटा, बेसिकली क्या था, हमारे पास प्रोटीन्स हो सकती थी, कार्बोहाइड्रेट्स हो सकते थे, है ना, लिपिड्स हो सकते थे, ये सब लिपिड्स, न्यूक्लिक एसिड, ये सब बन गए। अब इसी को हमने नाम दिया था hot dilute soup, hot dilute soup. और हॉट डाइल्यूट सूप वाली बात किसने कर दी थी, हेल्डन ने। तो ये चीज आपको समझ आनी चाहिए बेटा, ये थ्योरी है, पूरा बता रहे हैं इसको। अब यहाँ से मेरे पास क्या बन गए, ये बन गए, जिन्हें आप माइक्रोस्फीयर कह रहे हो, प्लस कॉसरवेट। अब कॉसरवेट वाला वर्ड किसने यूज किया, ओपेरिन ने। तो इन्होंने भी कुछ एक्सपेरिमेंट करके देखा होगा बेटा, है ना, ओपेरिन ने। और हमारे पास यहाँ पर ये वाला वर्ड किसने यूज किया, सिडनी फॉक्स ने। ये नाम पूछ भी सकता है आपसे, ठीक है, क्लियर। अब आ जाओ जरा आगे कहानी। इसके आगे की कहानी ये है कि जब माइक्रोस्फीयर और कॉसरवेट बन गए आपके पास, है ना, माइक्रोस्फीयर और कॉसरवेट बन गए, तो फिर मेरे पास एक प्रोटोसेल बना। प्रोटोसेल वो था जहाँ पर मेरे पास वो, अ, डिवाइड करता था, बडिंग करता था, मतलब हम लोग बोल सकते हैं रिप्रोडक्शन एक तरीके से, बडिंग ना लिख के रिप्रोडक्शन लिखते हैं, ठीक है, क्लियर। रिप्रोडक्शन लिखते हैं, ध्यान से सुनेंगे बेटा, हम क्या लिखते हैं, रिप्रोडक्शन लिखते हैं, क्लियर, ठीक है, एक सेकेंड देंगे बेटा, ठीक है, क्लियर। तो हम क्या लिखते हैं, रिप्रोडक्शन लिख सकते हैं, समझना इस बात को, हम क्या लिखेंगे, रिप्रोडक्शन लिख सकते हैं। हमने प्रोटोसेल लिखा बेटा, तो हम यहाँ पर रिप्रोडक्शन लिख सकते हैं। इसके अलावा लिख सकते हैं इसमें आरएनए वर्ल्ड आ गया होगा। आरएनए वर्ल्ड का मतलब याद करो, आपके पास आरएनए एज अ कैटलिस्ट था, याद आया, एज अ कैटलिस्ट काम करता था, प्लस इंफॉर्मेशन भी होती थी, तो ऐसा कोई सेल आ गया, पर यह पूरा सेल नहीं था, ठीक है। अगर आप एनसीईआरटी पढ़ोगे तो एनसीईआरटी ये कहती है कि तीन बिलियन साल, थ्री बिलियन ईयर्स अगो मेरे पास नॉन सेलुलर फॉर्म आ गई, तो ये अभी नॉन सेलुलर है, ये मेरे पास क्या है बेटा, अभी नॉन सेलुलर फॉर्म की बात कर रहे हैं। और अगर मैं बात कहता हूँ इसके बाद जो पहला सेल आया, जो पहला सेल आया जिसे आप कीमो हेट्रोट्रॉफ कह रहे हो, तो कीमो हेट्रोट्रॉफ जो है वो पहला सेल है एक तरीके से। क्या है मेरे पास? पहला सेल है। तो कीमो हेट्रोट्रॉफ मेरे पास एक तरीके से पहला सेल है, समझो ध्यान से, कीमो हेट्रोट्रॉफ मेरे पास एक तरीके से पहला सेल है जिसको हम बात कर रहे हैं, कीमो हेट्रोट्रॉफ फर्स्ट सेल है। तो हम यहां पर क्लियर हैं इस बात को लेके, कीमो हेट्रोट्रॉफ हमारे पास पहला सेल है, फर्स्ट सेल है, है ना, जो आया। तो इसके लिए एनसीईआरटी ने लिखा है भाई ये टू बिलियन ईयर अगो आया होगा। आप देख लो इसमें कितना समय लगा। और कीमो हेट्रोट्रॉफ डेफिनेटली एनारोबिक था, और यहां पर मेरे पास डीएनए आरएनए सिस्टम आ गया, मतलब डीएनए आरएनए का EVOLUTION का एक सिस्टम आ गया। तो इसमें मेरे पास डेफिनेटली डीएनए था। और ये बेटा हमारे पास कीमो हेट्रोट्रॉफ के बाद हमारे पास जो अगले सेल आए that is chemo autotroph, chemo autotroph है ना, कीमो ऑटोट्रॉफ आए। फिर कीमो ऑटोट्रॉफ के बाद जो मेरे पास आए वो फोटो ऑटोट्रॉफ आए, पर कौन से वाले? फोटो ऑटोट्रॉफ एनऑक्सीजेनिक, अभी अभी ऑक्सीजन नहीं बनी थी, एनऑक्सीजेनिक। और फिर इसके बाद हमने क्या किया, ऑक्सीजेनिक आए, जिन्हें हमने कहा, आ, एक तरीके से फोटो ऑटोट्रॉफ ऑक्सीजेनिक। तो एक समरी आपके दिमाग में आनी चाहिए, photo autotroph oxygenic, clear, oxygenic. और ऑक्सीजेनिक इसके बाद मतलब साइनोबैक्टीरिया के बाद फिर मेरे पास यूकैरियोटिक सेल आए, और यहां से लाइफ फिर स्पीशीज की तरफ गई है, है ना, और हम कहते हैं ऑर्गेनिक EVOLUTION हुआ है। तो ये आपके पास एक स्टोरी है जो आपको समझ आनी चाहिए, जो हम कहते हैं बेटा EVOLUTION ऑफ लाइफ की एक, आ, मतलब स्टोरी है। तो लाइफ कैसे इवॉल्व हुई, देखो इससे कौन-कौन से क्वेश्चंस आ सकते हैं, मैं आपको क्लियर क्वेश्चंस भी बता रहा हूं। तो अगर आपसे क्वेश्चन आता है, ध्यान से सुनेंगे, अगर आपको क्वेश्चन आता है, आ, हमारे पास देखो क्वेश्चन अगर आता है आपके पास कि फर्स्ट, फर्स्ट इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, तो आप क्या मार्क करेंगे, आपको पता है अमोनिया। फर्स्ट ऑर्गेनिक लिखोगे तो आप मार्क करोगे क्या, सी एच फोर। फिर आपसे अगर पूछा जाए फर्स्ट सेल, तो फर्स्ट सेल हमारे पास कीमोहेट्रोट्रॉफ है, क्या वो एरोबिक है एनारोबिक? आप कहोगे वो एनारोबिक है। वो क्या है हमारे पास, एनारोबिक है।
ठीक है, वो हमारे पास क्या है, एनारोबिक है। क्लियर? तो हम यहाँ पर बिल्कुल क्लियर हैं, हम यहाँ पर बिल्कुल क्लियर हैं। First inorganic molecule ammonia, first organic हमारे पास C H four, first cell हमारे पास कीमोहेट्रोट्रॉफ, क्लियर है, कीमोहेट्रोट्रॉफ जो हमारे पास क्या है, एनारोबिक है। क्लियर हो गई बात। उसके बाद हमने कहा फर्स्ट ऑर्गेनिक, इसकी कहानी हमने सुन ली, फर्स्ट ऑर्गेनिक की कहानी सुन ली, फर्स्ट इनऑर्गेनिक की सुन ली, ठीक है, फर्स्ट सेल बता दिया आपको, कीमोहेट्रोट्रॉफ, क्लियर है, ठीक है। उसके बाद देखो बेटा, उसके बाद देखो हम क्या बात कर रहे हैं, उसके बाद देखो हम क्या बात कर रहे हैं बेटा। अब हमने first, uh, inorganic, first organic, first cell, ये सारी चीजें बता दी। अब देखना जरा, आगे देखना, आगे देखना, हमने फर्स्ट सेल बता दिया आपको, हमने कहा कि फर्स्ट ऑटोट्रॉफ, तो वो आपके पास कौन सा आएगा, कीमो ऑटोट्रॉफ, ठीक है। हमारे पास प्रीबायोटिक सूप वाला कॉन्सेप्ट, प्रीबायोटिक सूप वाला कॉन्सेप्ट हेल्डन, हमारे पास ये वाला कॉन्सेप्ट, ये प्रीबायोटिक के सूप वाला कॉन्सेप्ट है। हमारे पास कॉसर्वेट की बात किसने की थी, कॉसर्वेट एक एग्रीगेट है, एग्रीगेट है, तो उसकी बात किसने की थी, ओपेरिन ने, ठीक है। अब देखो बेटा, यहाँ तक ये कुछ क्वेश्चन है और मैं ऐड करूँगा, पर अभी हमारे पास क्या है, मिलर एक्सपेरिमेंट की बात कर लेनी है, क्योंकि मिलर ने क्या सपोर्ट किया था, ध्यान से सुन लो। मिलर ने हमारे पास केमिकल EVOLUTION को सपोर्ट किया था। तो what is Miller experiment, मैं रिपीट कर रहा हूँ, what is Miller experiment. तो मिलर एक्सपेरिमेंट ने सपोर्ट किया था किसको, मिलर एक्सपेरिमेंट ने सपोर्ट किया था किसको बेटा, सपोर्टेड किसको सपोर्ट किया था, सोच लो ध्यान से। मिलर एक्सपेरिमेंट ने सपोर्ट किया था किसको, सपोर्टेड, ध्यान से सुनेंगे, मिलर एक्सपेरिमेंट सपोर्टेड हमारे पास इसको क्या नाम है, मिलर एक्सपेरिमेंट ने सपोर्ट किया था किसको बेटा, सपोर्टेड बेसिकली किसको, केमिकल EVOLUTION को। और उन्होंने जो ये अपना एक्सपेरिमेंट दिया था वो ईयर था मेरे पास 1953। 1953 में मिलर ने अपना एक्सपेरिमेंट दिया था। और मिलर ने बेटा, एस एल मिलर जो थे, ठीक है, आप देखना ये एस एल मिलर ने जो एक्सपेरिमेंट सपोर्ट किया वो 1953 में सपोर्ट किया। और क्या किया सुनना, हम एक डायग्राम देख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से देखिए एक बार जरा ये डायग्राम, आपको क्या-क्या चीजें इसमें से करनी है।
क्योंकि हम डायरेक्ट डायग्राम में बताएँगे तो आपको अच्छा रहेगा। देखो करा क्या, ध्यान से देखना बेटा। हमारे पास इस बॉइलिंग वाटर में, ये जो बॉइलिंग वाटर है, इस बॉइलिंग वाटर में पानी था जो कि स्टीम की फॉर्म में कन्वर्ट किया गया, ठीक है, गैस की फॉर्म में, और उसमें अमोनिया, मीथेन और H2 ये गैसेस डाल दी गई। इसको यहाँ से ले जाया गया ऐसे, और यहाँ पर वो कंडीशन बनाई गई जैसे इलेक्ट्रिक स्पार्क, ठीक है, क्लियर, इलेक्ट्रिक स्पार्क दिया गया। और कंडीशंस कौन सी बनाई गई बेटा, लगभग हमारे पास 800 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, और रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट बनाया गया, ये कंडीशन दी गई, रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट बनाया गया। तो उसके ये काम कितने दिन तक किया, लगभग 18 डेज तक किया, ये कंडीशन 18 डेज तक दी। और यहाँ पर जो मिला इनको, यहाँ पर देखो, यहाँ से कुछ इनको मिला, आप देखो जो यहाँ पर चीज थी उसको वाटर आउट वाटर इन क्या है, ये उसको टेम्परेचर नॉर्मल कर रहा है। मतलब मान लो यहाँ पर तो 800 डिग्री पे था, ये जो इन वाला पानी है, पानी क्या कर रहा है, यहाँ से घूम के यहाँ से बाहर आ रहा है, तो पानी क्या कर रहा है, उस ट्यूब का टेम्परेचर नॉर्मल कर रहा है, तो वो सॉल्यूशन की फॉर्म में यहाँ मिल जाएगा हमें, यहाँ मिल जाएगा किसमें, सॉल्यूशन की फॉर्म में। तो इस सॉल्यूशन में मुझे क्या मिले, अमीनो एसिड्स मिले। क्या मिले मुझे, अमीनो एसिड्स मिले, है ना। तो मिलर एक्सपेरिमेंट में डायरेक्ट पूछेगा आपसे, सबसे पहले कहेगा कंडीशंस क्या दी गई। तो कंडीशंस जो दी गई वो दी गई बेटा हमारे पास 800 degree Celsius temperature, electric discharge, electric current जैसी कंडीशन दी गई, और एनवायरमेंट रखा गया रिड्यूसिंग। कौन कौन सी गैसेस ली गई, तो जो गैसेस ली गई वो ली गई मेरे पास ये, मतलब हाइड्रोजन लिया गया, अमोनिया लिया गया और मीथेन लिया गया, और इनको लेने का जो रेशियो रखा गया वो 212 का, ठीक है, 212 का रेशियो रखा गया, ठीक है, क्लियर। तो 212 के रेशियो में इन गैसेस को लिया गया, इन गैसेस को 212 के रेशियो में, जिसमें 1 हमारे पास अमोनिया है, इस रेशियो में लिया गया। Now this is ratio, this is ratio. उसके बाद कितना कंडीशन 18 डेज तक करा गया प्रोसेस। तो जो प्रोडक्ट बना, तो एनसीईआरटी ने लिखा है प्रोडक्ट में अमीनो एसिड्स बने। प्रोडक्ट में क्या बने, अमीनो एसिड्स बने। और आपको प्रीवियस क्वेश्चंस कुछ मिलेंगे, उसमें नाम भी है उनके, जैसे ग्लाइसिन बना मेरे पास, ग्लाइसिन बन जाएगा, ठीक है, क्लियर, ग्लाइसिन बन जाएगा, एस्पार्टिक एसिड बन जाएगा, एलानिन बन सकता है, क्या नहीं बनेगा? ग्लूटामिक एसिड। क्योंकि ग्लूटामिक एसिड हम क्यों मना कर रहे हैं? क्योंकि फर्स्ट अमीनो एसिड जो प्लांट में हम पढ़ते हैं वो हमारे पास क्या होता है? Glutamic acid. तो हम यहाँ पर कह रहे हैं कि आ, क्या नहीं बनेगा? ग्लूटामिक एसिड नहीं बनेगा, क्योंकि वो यहाँ नहीं बना था, वो प्लांट्स में बनता है ऐसे, इसको मना कर रहे हैं। ठीक है, क्लियर। तो ये मिलर एक्सपेरिमेंट के बारे में कंडीशंस याद करनी है। पर मिलर एक्सपेरिमेंट किसको सपोर्ट कर रहा था? थ्योरी ऑफ केमिकल EVOLUTION को सपोर्ट किया। और आप सोचो जरा, थ्योरी आ रही है 1920 में और उसका सपोर्ट आ रहा है, तो इसका मतलब अगर हम सपोर्ट कर रहे हैं किसी थ्योरी को तो हम परफॉर्म कर रहे हैं वेरियस एक्सपेरिमेंट कि वो थ्योरी सही हो। और इसलिए ये बहुत एक्सेप्टेड थ्योरी है, क्योंकि काफी सारे एक्सपेरिमेंट इसके बाद में भी किए गए जिन्होंने सही माना। इसलिए एनसीईआरटी ने बोला है, इसलिए एनसीईआरटी ने क्लियर बोला है बेटा मिलर एक्सपेरिमेंट को लेके कि similar experiment done by similar experiment, other support देखो, other support for theory of chemical EVOLUTION, theory of chemical EVOLUTION का अदर सपोर्ट कहां से आ रहा है, अदर सपोर्ट कहां से आ रहा है? हम लिख रहे हैं बेटा सिमिलर, ध्यान से सुना बच्चे, similar experiment performed by other scientist, नाम नहीं लिख रहे हम, और उन्होंने कहा कि और भी चीजें बनी है ना, उन्होंने कहा ऐसा नहीं कि सिर्फ अमीनो एसिड बना, proved formation of amino acids, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्ली, न्यूक्लियोटाइड, शुगर्स, पिगमेंट्स, ये चीजों को भी प्रूव किया उन्होंने। तो इसका मतलब मिलर वाले में तो सिर्फ अमीनो एसिड लिखा हुआ है, अदर ने तो ये भी प्रूफ कर दिया ना, ये भी प्रूफ कर दिया। दूसरा एनसीईआरटी ने एक और बात लिखी है कि जो मेटीरॉइड आता है, meteoroid from outside of earth, outside of earth जब आता है तो उसके अंदर जब हम केमिकल एनालिसिस करते हैं तो मुझे कुछ कंपाउंड दिखते हैं ऐसे, chemical analysis also, chemical analysis also prove such chemical EVOLUTION. मतलब ये केमिकल EVOLUTION हुआ है, ये मेटीरॉइड के अंदर से भी पता चलता है। तो इसका मतलब आप समझो ध्यान से, और कौन से क्वेश्चन आते हैं, मिलर एक्सपेरिमेंट ने क्या किया था, कंडीशंस आती हैं, क्या रेशियो में ली गैसेस ये पूछ सकता है, क्या बना ये पूछ सकता है, और मिलर एक्सपेरिमेंट का ईयर पूछ सकता है, रीजन है ईयर एनसीईआरटी में गिवन है। तो ये वो सपोर्ट थे जो हमने देख लिए बेटा, है ना, जो हमने देख लिए। और अगर मैं क्वेश्चन में देखूं तो यहाँ पर क्या नाम है, गैसेस के नाम, जो क्वेश्चन आएँगे, गैसेस के name of Miller experiment, Miller experiment में गैसेस के नाम आ जाएँगे और अगली कहानी ये आ जाएगी रेशियो ऑफ गैसेस, कौन सी गैसेस ली, उनकी क्या रेशियो थी, पानी वेपर की फॉर्म में था, वो तो बहुत ज्यादा रहा होगा ना, उसके सामने तो बाकी सारे बहुत कम थे, ठीक है। उसके अलावा हम बोल सकते हैं अमीनो एसिड्स, अमीनो एसिड्स जो बने, अमीनो एसिड्स विच फॉर्म, है ना, वो आ, हमने कैसे बनाए, ये चीज है हमारे पास कि कौन से अमीनो एसिड्स बने, उनके नाम। अमीनो एसिड्स के जो नाम पढ़ोगे आप कौन से हैं, वो ग्लूटामिक एसिड है, वो नहीं बना, है ना, ग्लूटामिक एसिड नहीं बना, कौन सा बना, एस्पार्टिक एसिड, ग्लाइसिन, एलानिन, ये पूछ सकता है। ये एनसीईआरटी में नाम तो नहीं है लेकिन पुराने क्वेश्चन मिलेंगे उसमें है ये, ये पूछ सकता है, ये नहीं है। डन, ठीक है। तो ये आपका वो पार्ट है जो हम लगभग कंप्लीट कर चुके हैं। एक बार एनसीईआरटी की फीलिंग ले लेते हैं, क्या कह रही है एनसीईआरटी भी। हाँ, एनसीईआरटी क्या कहना चाह रही है आपसे, सुन लो ध्यान से, है ना। थोड़ा थकान हो गई मुझे भी, हाँ नहीं कल से थोड़ा सा चिड़िया उड़ रही है ऊपर क्लास लेते वक्त, चिड़िया घूमती है ना कई बार थकान होने से, ठीक है। देखो बेटा, कुछ के घूम रही होगी एग्जाम आने पे घूमती है, कुछ के बेटा चिड़िया घूमती है एग्जाम जिस दिन आ रहा होता है ना, अगले दिन एग्जाम है तो चिड़िया घूमती है ऐसे ऐसे, कार्टून में आपने देखा है, है ना, कुछ के चिड़िया तब घूमती है, है ना। चलो देखो, ओपरिन ऑफ रशिया एंड देखो मैंने कहा था हीरो याद कर लेना, हेल्डेन इंग्लैंड, रशिया ओपरिन, है ना। और ये लोग बेटा उस एक तरीके से आपको मैं बताता हूं कि ये जो काम है ये डार्विन के काम के बाद है, डार्विन का काम इनसे पहले है। तो डार्विन EVOLUTION ऑफ स्पीशीज पे काम कर रहा था। ऐसा नहीं होता है ना कि मैं मान लो मैं कहता हूं सेल पहले इवॉल्व हुआ, स्पीशीज बाद में इवॉल्व हुई, पर जब हम खोजेंगे तो ऐसा थोड़ी है पहले स्पीशीज खोजेंगे या पहले सेल, वो तो जब खोज लो। अब भाई पुरानी बात जब आप लिखोगे तो सीक्वेंस में लिखोगे ना, लेकिन जब आप खोजोगे पुरानी बात, ऐसा थोड़ी आप शुरुआत से खोजना शुरू करोगे, पहले सेल ही खोजेंगे, स्पीशीज कैसे इवॉल्व हुई उसकी कोई फाइंडिंग नहीं करेंगे, ऐसा होता है क्या? सोचा, दिमाग लगाओ। तो डार्विन का काम नाइनटीन सेंचुरी में है, ओपरिन और हेल्डन का काम ट्वेंटी सेंचुरी में है, समझो ध्यान से इसे। तो that the first form of life could have originate from, देखो लाइन देखो, pre existing non living organic molecule like RNA, protein, इनसे आया। इसका मतलब वो जो प्रीबायोटिक सूप था उसमें ये चीजें बनी होंगी हमारे पास, ठीक है। दैट फॉर्मेशन ऑफ लाइफ, अच्छा उससे भी पहले प्रीसीडेड बाय केमिकल EVOLUTION, उससे भी पहले केमिकल EVOLUTION हुआ था, जैसे कि सिंपल इनऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक बना होगा, formation of diverse organic molecule from inorganic. ये तीन लाइनें बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए जो पूरी बातें हमने की।
कि भाई ये ऑर्गेनिक से वो आया, लेकिन उससे भी पहले, उससे भी पहले इनऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक बना। कंडीशन ऑफ अर्थ क्या रही होगी? हाई टेम्परेचर, वॉल्केनिक स्टॉर्म रहा होगा और रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर रहा होगा। इन 1953 मिलर, अब देख लो भाई मिलर अमेरिकन है, ठीक है, क्लियर है ना, डार्विन इंग्लैंड के थे बेटा। क्रिएटेड सिमिलर कंडीशन, देखो मिलर ने वैसी कंडीशन लैब में बनाई, मिलर उस समय थे नहीं, कोई भी नहीं था उस समय। He created electric discharge in a close flask, ठीक है, और गैसेस कौन कौन सी ली देख लो, वाटर वेपर टेम्परेचर दे रखा है। He observe formation of amino acids. तो यहाँ पर आपको एक चीज समझ आ गई, मिलर ने सिर्फ ऑब्जर्वेशन करी है formation of amino acids. In similar experiment other observe, बाकियों ने क्या ऑब्जर्व किया? Formation of sugar, nitrogenous bases, other experiment, समझ रहे हो, ये किसी और ने किए होंगे, ठीक है। Analysis of meteoroid content also give similar proof, है ना, similar compound indicating the process of occurring elsewhere in a space. कुछ जगह हो भी रहा है, ठीक है, हो सकता है नई लाइफ इवॉल्व हो रही हो, ठीक है। With this limited evidence the first part of conjectured theory, conjectured theory क्या, टूटी फूटी अनुमान, मतलब इससे क्या हुआ कि हमने जो अनुमानित थ्योरी दी थी, जो हमने अनुमान लगाया था, उसका पहला पार्ट प्रूफ हो गया। पहला पार्ट मतलब केमिकल EVOLUTION तो हुआ होगा, देख रहे हो, conjectured theory chemical EVOLUTION was more और लेस एक्सेप्टेड। तो इस एक्सपेरिमेंट से first half of theory is more और लेस एक्सेप्टेड, हमने मान ली ठीक है, है ना, हमने मान ली ठीक है। आगे की कहानी पर हमें वी हैव नो आइडिया, हमें यह नहीं पता था कि पहला सेल्फ रेप्लिकेटिंग मेटाबोलाइट मेटाबॉलिक कैप्सूल, ये बात कर रहा है कॉसर्वेट की या प्रोटोसेल की। The first non cellular forms, non cellular मतलब सेल नहीं था, कॉसर्वेट और कॉसर्वेट प्लस प्रोटो माइक्रोस्फीयर भी लिख सकते हो, एंड प्रोटोसेल की बात कर रहे हैं। Could have originated 3 billion, ये 3 बिलियन ईयर अगो आ गए थे। They would have been giant molecule, बड़े मॉलिक्यूल जिनमें आरएनए, प्रोटीन और पॉलीसेकेराइड ये चीजें रही होंगी ना, लिपिड एक्सेट्रा, मतलब लिपिड भी। दीज कैप्सूल गोल से स्ट्रक्चर रिप्रोड्यूस देयर मॉलिक्यूल परहैप्स, वो अपने मॉलिक्यूल्स जो थे, मतलब वो अपना साइज जो थे बढ़ा सकते थे और बडिंग करके बना सकते थे। The first cellular form life did not possibly, ये देख रहे हो 2000, तो आपने क्या याद रखना है, 1000 million is equal to 1 billion वन बिलियन। तो यहाँ पे 2000 मिलियन लिखने का क्या मतलब है? टू बिलियन ईयर अगो। तो पहला सेल जो हमने प्रॉपरली बनाया कीमोहेटेरोट्रॉफ, वो कब आया होगा? Two billion year ago. These were probably single cell. All life form in water only. अभी तक लाइफ पानी में या हाइड्रोस्फीयर में। This version of biogenesis, biogenesis समझ में आ रहा है? EVOLUTION of cell, the first form of life arose slowly through evolutionary forces from non living. देख रहे हो, this form of biogenesis, biogenesis का मतलब थ्योरी ऑफ बायोजेनेसिस नहीं कह रहा है, ये कह रहा है this form of EVOLUTION of life. ठीक है, क्या है? Accepted by majority. However, once formed, how the first cellular form of life could have evolved into the complex biodiversity of today is fascinating story that will be discussed. कह रहा है कि भाई उसके बाद लाइफ तो आ गई, अब बायोडाइवर्सिटी कैसे आई, कैसे यूकैरियोट बना, कैसे स्पीशीज बनी, एक बढ़िया स्टोरी है जो डार्विन को लेकर है, उसको हम डिस्कस करेंगे बाद में। बिलो मतलब बाद में, है ना। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया, क्लियर है। चलिए फटाफट से ये पार्ट वन में लेते हैं इस लेक्चर को, सेकंड लेक्चर में मिलते हैं जल्दी से, और थर्ड लेक्चर में, क्योंकि हमें क्या करना है बेटा, पार्ट वाइज जाना है, पार्ट वाइज। तो हमने दो पार्ट में ये समझा दिया, सेल बन गया। अब सेल बनने के बाद अब मुझे स्पीशीज इवॉल्व करनी है। स्पीशीज इवॉल्व करने के लिए आएँगे डार्विन जी, लेमार्क जी, और कौन आएँगे, डी व्रीस जी। तीन थ्योरी, और उसके बाद उनके एविडेंस, ठीक है, या मैकेनिज्म, फिर एविडेंस पढ़ेंगे, क्योंकि एनसीईआरटी पहले एविडेंस पढ़ा रही है, सबूत बाद में लेंगे, पहले पढ़ेंगे कि हुआ क्या पूरा, फिर हम क्या करेंगे, सबूत पढ़ेंगे कि क्या एविडेंस रहे EVOLUTION को लेके। मुझे लग रहा है समझ आ रही है बातें, मोर और लेस क्लियर है। ठीक है बेटा, थैंक यू सो मच।